डॉक्टर बाबा साहब अमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी नमस्कार डॉक्टर बाबा साहब अमबेडकर ओपन युवर्सिटी एंधा बातना चेतन्या स्टूडियो में आपसववेना स्वागत छे मास्टर अप सोसल वर्क MSW पेपर नमबर 402 अरोगी संभाल छेतरे समाज कारेक नी भूमिका अपने उपर चर्चा कडिये छी अत्यारे यहां आपने ब्लोक नमबर 4 ने यूनिट नमबर 2 मा आप बे नी उपर चर्चा करवान अच्छे त्यारे यहां उस्पीटल एक समाजीक जटीलता अविसाए छे तो यहां उपर आगा बढ़िये और आने उस्पीटल एक समाजीक जटीलता तो यह समज़व माटे समाज तमाम घटको नो चोकस प्रकार होए छे जे ते संस्थानी इस्थीडता अने संविधा संवादीता जालवी राखे छे एलियर्ट आने मेरिलिना मते यह बे समाजीक समाज सास्त्री छे यह उपर प्रकास पाड़े छे यह उपना प्रमानेजे जोई यह समाजीक संगठन अगर बात करिए तो समाजीक संस्था मुक्य ता घरीब अनुसुचीत जाती जन जाती पाचल लगुमत्ति समाजना नखवला वर्गोंना आर्थिक समाजीक सेक्षनिक सांस्कृतिक नेतिक विकास माटे विविद कारे क्रमाणू आयोजन करिए तालिम आप्पि औने आत्म निर्भर बनावा मदद करवी एक समाजिक संस्थाने तरीके विविद्ध अस्तर ना ग्यान और कोसल धरावता लोकों लोकों नो समावेश करती मल्टी फॉंक्शनल टीम साथे दर्दियों न संभाल पूड़ी पाड़े छे तो अपने समझ में आया कि हमको यह समझ में आया कि पहले समाजिक जटिलता को समझे कि समाज है क्या है तो सब को साथ लेके चलने का एक माध्यम है और उनके लिए कारे करना उनको मदद करना उनकी सेवा करना तो अगर उसी तरह से बात करें कि समाजिक संस्था तरीके होस्प के लोग हैं कि समाज कैसे आगे बढ़ेंदा किसल्स है कि समाज में पास में कोसल है वह समाज के ऊच्छ況 में इसभ्साइब करतें दे directement में अच्छे ह्ञाल करुछ समय है अट्वार चिहीद इसभार के लिए कारता है अगर बात करिए तो आरोग संस्थानों अर्थ जे आरोग संस्था अपने तो समझी गया कि के विरी ते आरोग संस्था जे होस्पीटल और समाज के विरी ते अने होस्पीटल के विरी ते समाज कहवाए कि संगठन कहवाए हुے आपरे आरोगसंस्था नों अर्थ्षमज जीए तो आरोग आपरे समझी गया छे कि विमारी कोईने बीमारी नहीं होय आमासीिवा GPU सम्हाजमा वह और्च पाहा पुड़ी पार्वा माटे काईदा द्वारा अधिकरीत आरोग संभाल संस्था है काईदा प्रमाहने प्राइबेट पर पन जो हो सब्याटा पन हो यहां पने पन मार्य पाहित दिग्री स्थाशली नहीं मैंने कोई नॉलेज नहीं, आने को HeheheheurTeam, नोहीं नहीं मैं खोλी सकता। तो कायधा प्रमाने प्राइबेट पन पन ये फिल हो ये निख आला होए। लोगोंने स्वास राखवा माटे तो यह सरकारी होए कि प्राइबेट होए यह मना सिवाए आरोग संभाल संस्थाओं माँ होस्पिटल, क्लिनिक, आरोग केंद्र, फार्मेसी, दवानी दुकानों और डॉक्टर और दंची कित्सानी ओफिसों न समावेस्थाई चे आ आरोग केंद्र यह सरकारी होए कि प्राइबेट पंद आरोग केंद्र कही सकी छे फार्मेस्तियों जे दवाव आपे छे जो रोक्टर लख्ये तो दवाई लेए आपड़े इंहां थी तो आवेसकता प्रमाने आपड़े बद्धाजनाव सकता पड़े छे तो ए आरोग स्वास्त संबंधित समाज्याओ परशपर सहकार आने मानो स्वास्त संबंधित समाज ना विकास माटे एक संस्था छे जे विश्व आरोग संस्था मा नाइन 194 सभ्वे देशो औने 2 सहयोगी सभ्वे छे ते संजुक्त राष्णू पेटा कम्पनी एकम छे जे डबलु एचो छे एमना उप भाग छे ने आ संस्थानी सथापना 17 अप्रेल 1948 ना रोज थाई हाती ने आपड़ी एमनी उद्धे समझी तो समगर विश्व मा आरोग ने प्रसाहाना पवाना विश्व ने सुरक्षित राखवा ने नखवा लोकों ना सेवा करवा माटे काम करे छे अमारो धे शुनिश्चित करवानों छे कि एजे दावा करे छे अमारो धे शुनिश्चित करवानों छे कि एक अबज बदू लोकों सारोजनिक आरोग कब्रेज घरावे छे एक अबज बदू लोकों ने आरोग कोटकत्ती सुरक्षित करे छे अने बदू एक अबज लोकों ने बदू सारोज आरोग आने सुखकारी प्रदान करे छे तो एटले अलग-अलग पॉलीसियों बनावे कोई रोग नी माहामारी घोसित करवानों होई तो ए नक्की करे अने एना माटे मानकों पनिरधारित करे छे कि ना समय उदाहरं चे डबलुयेच अत्यारे कोई ने माहामारी माथी काडि दी तो फेले डबलुयेच घोसित करे चे कि ए माहमारी छे आने अने बच्चवा मां पनिरधारित करे रोग करवा जोई है आने ये बाद करी ये तो डबलुएचो एमनी मोटी संस्था छे अने एमना उद्धेश डबलुएचो नो वन धारन जानावे छे कि तेने उद्धेश तमाम लोको माटे आरोगे ना उच्चितम अस्तरती सिद्धी छे तेनु मुख्य कारे रोगों खास करीने चेपी रोगों सामेल आरवानु आने विश्वनों लोको ना सामान स्वास्त ने प्रहत्ताः आपवानु छे मानोच जीवननी सरेशारा ओदी में बाधारो मानोच जीवन में के वी रीते जे इमनी आयोसी माँ छे आरोग हे तो ओए यह निरी तरर मे심, मरत्री अगे, पहुला आपड़े चर्चा में आया थे, स्वास्त ना उधियुद्य मिफिह थे ऑधारत है। तो WHO जे गाइडलाइन पारे छे, एमा थी पन नेशनल हेल्थ पॉलिसी बनता हुए, कोई ना देशना, तो एमा थी लोको विशे लेभे छे, जे WHO ना गाइडलाइन छे, एमा फोलो करवा मा आवे छे, और वेक्ति ना सारीरिक, मांसिक, सुखकारी मा बादारो, जे स्वास्त आरोग के संस्थानों विविद भागो सुखे, बायो टेकनोलोजी, क्लिनिकल पदार्थो, दवानु वित्रन, दवा उत्पादो, हस्पीटलो, तबी विउपकर्णो, निदान परयोग सालाओ, नर्सिंग होम्स, आरोग संभाल, योजना परदाताओ, आने होम हेल्थ स्वास्त माटे मदद करता होई छे, तबी विउपकर्ण, आपे समझी गया, इजाज तपास माटे, निदान परयोग सालाओ, यहां लोकों ने राखी ने इना इलाज चालतू होए छे, नर्सिंग होम्स, प्राइबेट नर्सिंग होम्स, यहां चाले छे, क्लिनिकल पदार फार्मेसी कंपनी होचे, ए दवाई बनावे छे, पन नवी पिमारी पन आवे तो एना माटे पन सोध करीने आ लोकों बनावे छे, अने यहां पन डवलु एचो करे छे, अने डवलु एचो नी लागतू संस्थाव होए बहरत, जे गाइडलाइन होए एना प्रमाने भारत म जे आरओकी न लागतू कारे कर हो होए यहां यहींचो कि यहां कि दवाये सहे हैं मेडिसिन के बारे में उसके उपर ने बहुत काश्च करते हैं कि बताते हैं कि कैसे मेडिसरतली क्यों घ्याच करते हैं यह तो nell ergदनीज क्यों champions berlix, ने होस्पिटल में भी उसको डॉक्टर्स के पास भी उसकी गाइडलाइन भेजते हैं और लोगों को कैसे उससे मदद किया जा सके इसके लिए काम करते हैं आरोग ने अस्वर करता परिकलो सिक्षन आने साक्षरता बहुतिक वातावरन जीव विज्ञान आने जेनेटिक्स सांस्कृतिक लिएंग आवक आने समाजिक इस्थिति रोजगार काम करवानी इस्थिति आरोग संभाल सेवाओ तो बहुतिक वातावरन ये आपने स्वास्त मा के वी रिते असर करे छे आपने जानी पहले चर्चत थाई गया छे कि बहुतिक वातावरन जे आपने पौलूसं ठी गनावदा व्यमारियो थाए चे तो बहुतिक वातावरन के वी रिते राखigramानू और के वी रिते सही रही सक्के ये आपने साफसफाई राखवानु, विरिक्षार उपन करवानु एना सिवाए, जी विग्याना ने जेनिटिक्स, जे आपने जेनिटिक्स अनुवानसिक रोक्के बाए, यहले डेटी माती आयला छे, यहनी बहु, घनी एव विमारियों छे, डाइबिटिज छे, टीवी छे, यहेड़ पुजगार काम करवानी स्थिति जो आपने जब बिमार होई तो काम करवानी आपने सक्यता कम थाई जाए तो आरो के संभाल सेवाव एमा सहयोग करे छे लोगोंने कि एनी सांस्कृतिक को जैसे मेरा कोई विश्वास है उसके उपर आगात होगा तो मेरी मांसी किसी ठीक नहीं होगी तो वो मेरे दिमाग पर असर करेगा तो इसलिए हम समाजी कारे करता क्या है इन सब चीजों को ध्यान रखता है इन सब चीजों को सब्सक्राइब और मेरत के दिद्यों को वेयवस्थित परह आजसा परखने के लिए लोगों को अच्छे से स्वस्त्त रखने के लिए अपनी भूमीका आधा करता है और लोगों में आवएरनेस कर सकता है और आरोग सेवाव में प्रकार तो यह मानसिक चे-सारी रीक समाजिक नन्हान किये चे अध्यात्मीक फर्यक वर्नियेक न्यां चुए अब वचाह्या 6 ते समाजिक सांस्क्रीतिक पासांनी आरोग पर असर इस preciso समाजिक संस्कृतिक परिकलक नो लोको नी लागनियों मुल्यों मानेताओ वर्तन वलन और क्रिया प्रतिक्रियाओं प्रभावित करें उधारन मा समाजिक वर्ग धार्मिक मानेताओं मानेताओ समपतिन वित्रन, भाशा, व्युसाय, प्रधाओ, समाजिक मुल्यों, ग'REक नी प्रतिक संस्था आने काम प्रते वलनो समाबेस थाये छे ज cotton, संस्कृति छे, यह मानेताओं छे, यह केवी रिते प्रभाव करें छे यह की आपने कोईनी भासा बात करता होए सिमझ में नहीं आवे तो एपरें असर असर रेए कि तो साकाराथम कोई तो पन पृषश पापुवक भास roku aç साधुन आना साकाराथम करहानू एवना थी आपरें दनला भच्जरे शक्तुरे वच मेंने तो आरों समाजिक में विछारों लागणियों वर्तनुँँ को अने छेवट्टे आरोग ने परिनामों ने प्रभावित करे छे होस्पिटल मां समाजकारे विभागनू बेवस्था पन अने संकलन तबीवी समाजकारे एस समाजीक कारे नी पेटा सिश्थ छे तबीबी समाजिकारे करो समाने रीते होस्पिटल, आउट पेसेंट, क्लीनिक, सामुदाईक आरोगे एजेंसी, कुस्टल नर्सिंग सुविधा, लांबा गालानी संभाल सुविधा, अथवा धर्मसाला मा काम करे छे तो दर्दियों आने तेम्रा पडिवारों साथे काम करे छे, जेमने मनो समाजिक समर्थन नी जरूरत होए छे, तो हस्पिटल मा तो जाईने काम करे छे, आउट पेसेंट ना सहयोग करे छे, और समुदाए मा केवीरी ते रोक रोके, एमना तो काम करे छे, पहला पन चर्चा तो जाई गया छे, आने नर्सिंग सुद्धापना पे छे, कोई ने घावद होए तो जेमने ड्रेसिंग करी नाके छे, एमना सिवाए तो जे पड़ी कोई बिमार छे आने घर वाला घबडाई जाए, तो एमने मानसिक रीते के वीरीते मजबूत बनावानू, घर दियों न वहां के लोगों, जो उसके पड़िवार के लोग हैं, उसके उपर आस्रित लोग हैं, उसको भी मानसिक रूप से कैसे मजबूत कर सके, इसके लिए भी अपनी भूमिका होती है, यह होस्पीटल में समाज कारे करता होते हैं, वो होस्पीटल के साथ साथ में पड़िवार मे यह जाकर यह में अच्छे माहौल बने लोग्षा करात्मक्दिर्ष्टी से रहे उसके लिए काम करते क्योंकि समाज करता कि बुमी का समाज को मजबूत बनाना है समाज को सम्रिद बनाना है जिना सीवाई दर्दियोंने विख़लांगता साथे आर्थि क्रीते मैनेज करगनों माध्यमों वाल सो्धवा में मजद करगं दर्दी में संसाधन और दिम्हों संसाधन ऑसन आने अउफ्योगं करगो लाएं कि दम्नीας उपड़न उननके सेहाके लिए बहुत करना है technology करना यह तो चले की वीमार के लिए B जडिवार के काम करना अपना काम करना है सोशल समाजी कारे। चेतर तो समाजी कारे। उपलव्ध, निमारक, निदान ये उप्शारात्मत, दर्दियो ना मनोची estuv्सा सारीरिक स्वास नींगारी, तक्निकी व्याँ वालि उप्शारात्मक प्रैक्टिस्स छे। तो आपने तमी भी समाज कारे सूँ छे उप्चारात्माग प्रैक्टिस छे सू माटे तो पूना अस्थाफित माटे यह में सारीनिक आने मानसिक विकास ना साथ जाते आपने पहले चर्चा थाई गया आउट पेसेंट क्लिनिक, कम्मुनिटी हेल्थ एजेंसी, स्कील नर्सिंग फैसिलिटी, लॉंग टर्म केर और होस्पीक, तो एमना सिवाए सिवाए खाली यह नहीं कि आजे कोई ने सारवार माटे हेल्प करी दीदा, बच्छी कई नहीं करवाएं, तो लॉंग टर्म केर भी करना समाज कारे कर की भूमिका है, जो सुसल वर्कर की भू सिंगा वो लोग हों, जो पीछे जाके देखना कि इसका क्या आसर हो, वैसे ही इसमें भी लॉंग टर्म केर के लिए क्या है, बीच-बीच में अगर ठीक हो गया, तो फिर बीच-बीच में भी जाके उससे संपर्क करना, और उसकी सित्ति को समझना, और उसको लोगों में कै कैसे दूसरे लोगों में भी अपलाई करना, तभी भी समाज कारे ना कारे हो, to access the social condition of the patient and provide appropriate counselling, मतलब वैक्ति के सभी उसके conditions को समझ कर, और counselling करना, counselling के लिए क्या, उसका case study करना परेगा, case study मतलब किस सित्ति में था, क्यों उसको परेशानी हुई, हास करके मानसिक बात करते हैं, कि मानसिक किसी सित्ति पर को ठीक करने के लिए काम करना है, तो उसके लिए appropriate counselling होना चाहिए, counselling के लिए पहले उसका पूरा study होना चाहिए, व्यक्तिक अध्यान, हिंदी में बोले तो करते हैं, वह हुआ, to help the patient find ways and means to financially manage with the illness, disability, उसको व्यक्ति को financially manage कैसे करना है, उसको आर्थिक रूप से कैसे manage करना है, उसके विमारी को और उसके disability को ठीक करने के लिए, उसके लिए भी ढूनना है, या तब भी समाज का, उसके समाज कारे, कारियों में मती एक छे, making the patient manage and tap resources for carrying out his treatment and support, the family, making the patient manage, तो जो बीमार है, वो अपने family तो उसका support करे गाई, वो उसको ऐसा रिसोर्स available कराना है, कि वो बनाना उसको तो यह यहां पर भी इसका मतलब यह है कि उसको making the patient manage and tap resources for carrying out his treatment, वो खुद से अपना treatment कर सके, अपने परिवार को सहयो कर सके, medical social worker in school, तो इसके अलमा जो तबीबी समाज कारेकर जो है, इसकी भूमी का अलग-अलग उसमें भी है, खास इसकूलों में भी बच्चो के लिए, counseling के लिए, बच्चों के लिए, दूसरे तरह से help करने के लिए, तो providing crisis intervention, developing intervention, strategy to increase academic success, मतलब कोई बच्चा बच्चों के academic success के लिए, तो हम क्या कर सकते हैं, उसको पूर्वके record के अनुसार बच्चा अगर hopeless हो रहा है, और उसको पिछले semester में पिछले year में अच्छा marks आए, तो उसको हम जाके बता सकते हैं, कि तुम इतना अच्छा कर सकते हो, दूसरे बच्चों से, जो दूसरे बच्चे ज्यादा तेज हैं, उनसे ऐसे तुलनाइग, उ उसके उपर focus करो, तो इससे क्या है, उसके अंदर जो skill है, वो उभर के आएगा, और उसके अंदर जो नाकरात्मक्ता भर रहा है, वो नहीं भरेगा, वो सकारात्मक दिशा में आगे भरेगा, assisting with conflict resolution and anger management, अगर कोई बच्चा ज्यादा गुस्सा है, तो उसको गुस्सा कैसे क कम हो, उसके उपर उसको ध्यान दिलवाना और उसके गुस्सा को कम करने के लिए, क्या कर सकते हैं, तो उसको अच्छे से counseling करना, कि इसके क्या-क्या नुकसान है, ऐसे गुस्सा करने से लोग तुम्हें अच्छा नहीं समझेंगे, ऐसा उसको समझाना, ये एक counseling का पार्ट ह हो सकता है, लेकिन इसके पहले उसकी स्थिती को भी समझना परेगा, कि वो किस स्थितियों में ऐसा भी एप कर रहा है, helping the child developing appropriate social interaction skills, तो बच्चों में कैसे उसको interact होना है, लोगों के सामने वो भी सिखाना, कैसे बोलना है, कैसे बात करना है, ताकि वो समाज में अपने आपक कर सके, और समाज में उसकी लोग अच्छे समझे, एक अच्छे बच्चे की पहचान बन सके, तो medical social worker का school, यानि की बच्चों के बीच में ये काम है, स्टेप क्या है, तो assessment, treatment, securing resources, monitoring, empowerment, and being an advocate, तब भी समाज कारे नों सिक्छन, तो ये कर कौन सकता है, इसके लिए तभी भी स्वास्तकारे की सिख्चा होनी चाहिए, तो सिख्चा के लिए क्या है, तो कौन कर सकता है, तो सामने रहे, for diploma, bachelor's courses, formal education of 10 plus 2 for recognized board, ये जिसके पास ये degree है, वो क्या कर सकता है, MSW, BSW, ऐसा करके, वो bachelor in social work or any other like degree with minimum required, जो degree के लिए जो minimum requirement है, उसको पूरा करके, उसको पास हो, उसको जो percentage degree है, percentage of CGPA है, वो अच्छा लाके, और एक अच्छे समाज कारे करता, बन सकता है, और लोगों को सहायता कर सकता है, इसके अब नहीं के लावा, psychology के जो student है, वो लोगों के सहायता कर सकते है, इसके medical के लोग तो करते ही है, तो हमने अभी ये समझा कि तभी भी समाज कारे, क्या है, तभी भी समाज कारे करता है, भूमी का क्या है, इसके बाद में, समाजी, उसकी योगिता क्या है, वो किस तरह से लोगों की मदद कर सकता है, तो इसके साथ ही बहुत बहुत धन्यवाद,